Subscribe now and press the bell icon.
दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube channel home design India पर आपका स्वागत है। और आइए आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 3D rendering software जिसका नाम है लुमियन। इसके बारे में पूरी डिटेल से बताऊंगा आपको, इसका ओवरव्यू क्या है, कैसे रहेगा, वो सारी डिटेल बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इसको पूरा ज़रूर देखें। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं लुमियन की। तो सबसे पहले तो मैं इसको ऑन करके आपको बताता हूँ। यहाँ से डबल क्लिक करके हम ऑन कर रहे हैं लुमियन का सॉफ्टवेयर जो है। और दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है काफ़ी लंबा टाइम लेता है रन होने में। ये देखिए यहाँ पे टाइम लेगा, तो जब तक ये टाइम ले रहा है चलने में, मैं आपको कुछ इसकी जो स्पेशल रिक्वायरमेंट है इसके इंस्टॉलेशन की वो आपको बता देता हूँ। देखिए लुमियन के जो लेटेस्ट वर्जन आए हुए काफ़ी, यहाँ पे मेरे पास 6.0 वर्जन है, क्योंकि मैं और भी वर्जन इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो बता दूंगा आपकी फ़र्क क्या है उनमें और इसमें। जो 6 पॉइंट वर्जन है ये मिनिमम जो रिक्वायरमेंट होती है आपके कंप्यूटर लैपटॉप की जो भी उसके ऊपर चल चल जाता है। लेकिन जो लेटेस्ट वर्जन है 9.0 वगैरह, वो मिनिमम जो रिक्वायरमेंट होती है उसके ऊपर नहीं चलते। तो सबसे पहले तो मैं आपको आगे बढ़ने से पहले इसकी रिक्वायरमेंट बताऊंगा कि कंप्यूटर आपके पास कैसा होना चाहिए, लैपटॉप आपके पास कैसा होना चाहिए। उसके बाद हम इन यहाँ से ओपन करेंगे, इसके बारे में बताऊंगा कि ये क्या है। तो एक बार इसको ऐसे समझ लें, अगर आपके पास एक कंप्यूटर है या लैपटॉप है तो उसके अंदर अगर आप इसका लोअर वर्जन भी यूज करना चाहते हैं तो मिनिमम आपके पास चार जी बी का ग्राफिक कार्ड होना ज़रूरी है। अगर आपके कंप्यूटर लैपटॉप में ग्राफिक कार्ड नहीं है तो इसके चक्कर में ना पड़े, यह नहीं चलने वाला बिल्कुल भी। तो दूसरी बात है ग्राफिक कार्ड पहली बात है। दूसरी बात का जिक्र करें तो उसके अंदर रैम रैम भी आपके अंदर जो कंप्यूटर है उसके अंदर मिनिमम आठ जी बी होनी ही चाहिए। और देखिए सी पी यू आई थ्री पे भी चल जाएगा, थोड़ा सा लैगिंग हो सकती है लेकिन आई थ्री पे भी चल जाएगा, आई फाइव पे और अच्छा चलेगा। तो इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट है चार G B graphic card, आठ G B RAM, I three processor, तो उसके ऊपर चल जाएगा, आप चला सकते हैं। और बात कर लेते हैं, देखिए अगर आपके पास ऐसा पीसी नहीं है तो आप उसको तैयार करना चाहे तो मैं बता देता हूँ जो हमारे लैपटॉप्स हैं, जो देखिए टू जी बी ग्राफिक कार्ड में भी आते हैं, फोर जी बी में भी आते हैं, सिक्स और एट में आपको रेयरली ही मिलते हैं, थोड़े ज़्यादा महंगे होते हैं। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं, पहले हम टू जी बी को छोड़ देते हैं, फोर जी बी ग्राफिक कार्ड से स्टार्ट करते हैं। तो फोर जी बी ग्राफिक कार्ड वाला अगर आप लैपटॉप लेना चाहते हैं अच्छी कंपनी का, तो आपको पचपन से साठ हज़ार रुपये के बीच में वो मिल जाएगा। हाँ, अगर पचपन से मेरा मतलब है अगर आप आई थ्री प्रोसेसर लेते हो तो दो तीन हज़ार रुपये कम मिल जाएगा। अगर आप आई फाइव लेते हो तो दो तीन हज़ार रुपये ज़्यादा मिलेगा। अब की एक आया है latest version C P U I five plus eight generation का, वो लेते हो थोड़ा सा एक दो हज़ार रुपये और आपको एक्स्ट्रा लगा के आप ले सकते हैं। लगभग साठ हज़ार के आसपास आपको ये लैपटॉप मिल जाएगा। किसी भी कंपनी का लेंगे, किसी में दो हज़ार कम होगा, किसी में दो हज़ार ज़्यादा। तो दूसरी बात है, अगर आप पीसी तैयार कर रहे हैं तो आपको आपके पास लगभग पच्चीस से तीस हज़ार में एक अच्छा जो हमारा सीपीयू है वो तैयार हो जाएगा। एक ग्राफिक कार्ड वाला शायद पैंतीस हज़ार तक लग जाएंगे आपके, जिसके अंदर आप अगर बनाना चाहते हैं उसके अंदर सोलह जी बी मिनिमम रैम रखें, छः जी बी ग्राफिक्स कार्ड रखें और आई फाइव का जो है सी पी यू एट जनरेशन, जो कोई बात नहीं जनरेशन आप कम ज़्यादा ऊंची नीची कर रख सकते हैं, तो उस पर चलने वाला है। अगर ये चीज़ें आपके कंप्यूटर में नहीं है तो प्लीज़ आप इसके चक्कर में नहीं पड़ेंगे, बिल्कुल नहीं चलेगा। तो आइए अब मैं बता देता हूँ, यहाँ से जैसे इसको हम ऑन कर लेते हैं, यहाँ पे ये देखिए चार ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे देखिए आपको दिखे दिखे जो प्लान है ये ये बैकग्राउंड में आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे जैसे ही हम लुमियन को ऑन करेंगे यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये प्लान देगा जो आपको ये सिक्स दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें से जो भी आपने चूज करना वो चूज कर सकते हैं। पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये तो न्यू प्लान। अगर आप न्यू प्लान क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से न्यू ले सकते हैं। उसके बाद एग्जाम्पल, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, ये ये मैं दो आपको दिखाऊंगा, वो भी और ये भी, तो ये भी ले सकते हैं। ये बने हुए होते हैं पहले से, लेकिन यहाँ पे जो सिर्फ बैकग्राउंड होता है, अच्छा 3D बैकग्राउंड, वो ले सकते हैं। जैसे आप समुद्र का लेते हैं, यहाँ पे पहाड़ लेते हैं, और जो देखिए लैंडस्केप वगैरह जैसे भी काफ़ी सारे हैं, सनसेट का है, नाइट का है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। एग्जाम्पल हो गया यहाँ पे। और यहाँ पे है लोड सीन। आप अगर यहाँ पे सेव्ड सीन है, जैसे कि मेरे यहाँ पे सेव्ड मैंने जो सीन सेव कर रखे हैं वो यहाँ पे है, वो भी आप इसको ओपन कर सकते हैं इनमें से किसी को। ये सारे आपको मैं कर करके दिखाऊंगा। और यहाँ पे लोड सीन एंड मॉडल, आपने कुछ मॉडल आपने लेने हैं, यहाँ से आप ले सकते हैं। तो आपके कंप्यूटर में अगर कोई सीन पड़े हैं यहाँ पे, जैसे मेरे ये मैंने इनको लोड कर रखा है, तो ये इस टाइप के आप सीन यहाँ से ले सकते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे न्यू के बारे में। न्यू पे करके मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा कैसे कैसे है। तो यहाँ से चलिए प्लान देख लें, इनमें से जो भी आपने चूज करना हो। मान लीजिए आप सागर जो ये समुद्र किनारे वाला जो सबसे आइसलैंड वाला लेना है, तो इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जैसे प्रोसेस होगा ये, उसके बाद ये हमारा ओपन हो जाता है। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये समुद्र किनारे है, तो ये सीन है हमारा।
और जो इसकी बेसिक चीज़ें हैं मैं आपको बता दूं चलाने के लिए सबसे पहले, क्योंकि देखिए ज़्यादातर जो स्टूडेंट होते हैं नया नया इसको यूज़ करते हैं उनको इसको चलाना नहीं आता, तो मैं आपको इसके शॉर्टकट बता देता हूँ। इसमें दो बटन का सबसे ज़्यादा यूज होगा। एक तो जो हमारा स्क्रॉल बटन है माउस का, 3D बटन बोलते हैं जिसको, बीच वाला बटन, वो यूज होगा। ये देखिए ड्रैगिंग इसके लिए आगे पीछे जाने के लिए। और जो हमारा राइट क्लिक बटन है वो सबसे ज़्यादा यूज होगा इसको। देखिए रोटेट कर सकते हैं ऊपर नीचे जहाँ भी करना हो। ये तो हो गए माउस बटन, ठीक है। और जो हमारा नॉर्मल क्लिक बटन है, लेफ्ट क्लिक बटन, वो इस पे ऑब्जेक्ट डालने के लिए ही काम करेगा, सेलेक्ट करने के लिए ही काम करेगा। अदरवाइज राइट क्लिक और जो हमारा स्क्रॉल बटन है वही सबसे ज़्यादा काम करेंगे यहाँ पे। अब देखिए मैं एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे जो शॉर्टकट की बात आती है, यहाँ पे देखिए अभी मैं स्क्रॉल करता हूँ तो धीरे धीरे चल रहा है। जैसे ही मैं शिफ्ट बटन दबा के इसको स्क्रॉल करूँगा तो ये इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो ये शिफ्ट बटन जो होता है इसको स्पीड देने के लिए होता है। और जो स्पेस बटन है, अभी देखिए स्लो है और स्लो कर रहा हूँ तो और स्लो करने के लिए स्पेस बटन का आप यूज कर सकते हैं। तो और जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो बता देता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको एक इसमें दूसरा वो ऑब्जेक्ट डाल के भी दिखा देता हूँ बिल्ड में। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से फाइल जो हमारी थी, ये न्यू थे हमारे। अभी देखिए इसमें जो लोड सीन है वो मैं एग्जाम्पल में दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल चलिए कोई भी ले लेते हैं यहाँ से, कोई चलिए ये एग्जाम्पल ले लेते हैं, इस, इसके ऊपर ही मैं आपको दिखाऊंगा। और इसको जैसे ही ये हमारा रन करता है उसके बाद मैं इसकी शॉर्टकट आपको समझाऊंगा कि कैसे आप इनको यूज कर सकते हैं। ये देखिए ये है हमारा सीन। अभी मैं राइट क्लिक बटन का यूज कर रहा हूँ। देखिए आप चाहें तो देखिए यहाँ पे अंदर जा सकते हैं, ये देखिए पूरा का पूरा यहाँ से। अब ये तो क्या करेगा, जहाँ पे हमारे कैमरे का फोकस है वहां पर ही आपको लेके जाएगा। अगर आप डबल क्लिक कर देते हैं यहाँ पे तो वहीं पे आपको डबल राइट क्लिक करेंगे तो वहीं पे आपको जो फोकस है वहीं पे लेके जाएगा। तो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं शॉर्टकट जो है। शॉर्टकट के लिए आपको जो कीबोर्ड से की है ए एस डी और डब्ल्यू, ये आपकी अप डाउन काम करेगी। देखिए जैसे मैं ए दबाता हूँ तो देखिए हमारा सीन एक तरफ जाता है राइट की साइड, अगर मैं डी दबाता हूँ तो लेफ्ट की तरफ हमारा सीन चला जाता है। अगर मैं देखिए डब्ल्यू दबाता हूँ तो ये जूम इन करता है और एस दबाता हूँ जूम आउट। तो ये है। दूसरी बात, अगर कैमरा हमने देखिए लिफ्ट करना है या डाउन करना है तो उसके लिए आपका लिफ्ट डाउन करने के लिए क्यू बटन यूज होगा। देखिए यहाँ से ये हमारा कैमरा डाउन आ रहा है क्यू बटन से। अगर हमने कैमरे को लिफ्ट करना है देखिए तो यहाँ पे देखिए ई बटन प्रेस करेंगे हम तो हमारा कैमरा ऊपर नीचे ऊपर जाएगा। तो ये तो हो गया सीन। यहाँ पे और बात कर लेते हैं इसके बारे में। अब दोस्तों समझ ही गए होंगे कि लुमियन क्या है। और यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको कुछ और भी दिखा देता हूँ। चलिए ये सीन है। अब जो इसके मेन्यूज है जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे ये क्या रहेंगे ये मैं आपको दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आपको सीखना है लुमियन, इसके मैं रेगुलर वीडियो डालूंगा और आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, आप सीख जाएंगे। अगर आपके पास जो बेसिक रिक्वायरमेंट वाला जो कंप्यूटर है तो उसके ऊपर आप इसको इंस्टॉल करके सीख सकते हैं।